आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कुछ English sentences जिनके थ्रू हम अपनी डेली लाइफ में English में कम्युनिकेट कर सकते हैं। अगर ऐसे ही कुछ sentences हम याद कर लें तो हमारे लिए English में कम्युनिकेट करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को।
अगर हम किसी से कहेंगे दोबारा कहो तो हम कहेंगे से अगेन। ज़ोर से कहो, से अलाउड। मुंह संभाल कर बात करो, माइंड your language. मैं परेशान हूँ, I am worried या फिर I am upset. Please मेरी मदद करो, प्लीज़ हेल्प मी। बस हो गया, इनफ is enough. मज़ीद नहीं, प्लीज़, नो मोर प्लीज़। यानी कि जब हम गुस्से में किसी की बात नहीं सुनना चाहते तो हम ये कहते हैं। कोशिश करें कि अपनी डेली लाइफ में जितना हो सके English के वर्ड्स यूज़ करें ताकि आपकी English जो है वो बेहतर से बेहतर हो सके। हम कहते हैं परेशान मत हो, इसको हम English में कहेंगे don't worry. क्या बेवकूफ़ाना बात है या क्या पागलपन है, इसको हम इस तरह से कहेंगे what nonsense. अगर हम किसी को कहेंगे कि पागल मत बनो या बेवकूफ़ मत बनो तो हम कहेंगे don't be silly. जब हम किसी को कहेंगे कि आपको यकीन है तो हम कहेंगे are you sure. अंदर आओ, गेट इन। बाहर निकल जाओ, गेट आउट। कितना खौफनाक, इसको हम कहेंगे how terrible. कितने दुख की बात है, what a पिटी। बहुत अच्छा, वेरी गुड। कितनी शर्म की बात है, what a shame. क्या टूटा, what break. उसके बाद हम अगर किसी को कहेंगे बेहतरीन या अच्छा तो हम कहेंगे एक्सीलेंट, यानी कि गुड से थोड़ा ऊपर। कितना प्यारा, what a lovely. हम सिर्फ एक ही वर्ड यूज़ करते रहते हैं।
पासपोर्ट की जगह कोई भी चीज़ हो सकती है, बैग हो सकता है, शूज़ हो सकते हैं, ड्रेस हो सकता है, कोई भी चीज़। कोई और सवाल, इसको हम इस तरह से कह सकते हैं, एनी क्वेश्चन। किसे परवाह है? How cares. मुझे कोई परवाह नहीं, I don't care. तो क्या हुआ? So what. क्या मसला है? What does it matter. इससे क्या फ़र्क पड़ता है? What difference does it make.
Sorry, माफ़ करें। मुझे बेहद अफसोस है, I am sorry या I am very sorry. मुझे इसके लिए अफसोस है, I am very sorry for that. मुझे ये सुनकर अफसोस हुआ, I am sorry to hear that.